अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। जैसा कि हमने लास्ट लेक्चर के अंदर जॉइंट्स की टाइप्स को डिस्कस किया था तो आज का जो हमारा लेक्चर है वो है टेंडन्स और लिगामेंट्स के बारे में। ये टेंडन्स और लिगामेंट्स जो हैं, ये भी हमारे स्केलेटन के लिए बहुत ज़्यादा एक इंपॉर्टेंट चीज़ है और हमारी बॉडी के अंदर जो मूवमेंट है वो उसमें हेल्प भी कर रहे हैं और जैसे हमारी बोन्स हैं उनको एक, उनको भी सपोर्ट प्रोवाइड कर रहे हैं कि उनको भी एक ऑर्गेनाइज रख रहे हैं ताकि वो डिसलोकेट ना कर जाएँ। तो हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ये जो टेंडन्स एंड लिगामेंट्स हैं, ये क्या है कि ये कनेक्टिव टिश्यू के बैंड्स हैं जो कि कोलेजन फाइबर से मिलके बने होते हैं। इसके अंदर जो टेंडन्स हैं वो ज़्यादा टफ बैंड्स हैं और ये मसल को बोन्स के साथ अटैच करते हैं। इस लेक्चर के एंड पे मैं आपको बताऊंगा कि ये टेंडन्स और लिगामेंट जो हैं ये टफ क्यों हैं। तो टेंडन्स जो से हैं ये टफ बैंड्स हैं, ज़्यादा सख्त हैं और ये मसल और बोन को इन्होंने अटैच किया हुआ है। इसके बाद जो है जब भी कोई मसल कॉन्ट्रैक्ट करता है कि सुकड़ता है, जैसे यहाँ पे देखिए आपको नज़र आ रहा है इस डायग्राम के अंदर ये मसल कॉन्ट्रैक्ट किया, ये वाला किया अभी, तो जो सा मसल कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है, सुकड़ रहा है, तो वो क्या करता है उसकी वजह से कि वहाँ से जब वो सुकड़ेगा तो उसने क्या किया कि उसने अपना फोर्स उस टेंडन पे लगाई, क्योंकि टेंडन जो है वो बोन को और मसल को कनेक्ट कर रहा है। उसने अपनी फोर्स उसको लगाई और उस टेंडन ने क्या किया, उसने आगे वाली जो सी बोन है उसने उसको पुल करके तो उसने खींच लिया। हमारे जो मसल्स हैं वो सिर्फ कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हैं या वो पुल कर सकते हैं, खींच सकते हैं, पुश वाली धकेलने की फोर्स नहीं लगा सकते वो। तो इसके अंदर क्या है कि यहाँ पे जो सा मसल है जब इसने कॉन्ट्रैक्ट किया तो टेंडन ने एक पुलिंग फोर्स लगाई जो सा आगे से जिस बोन के साथ अटैच है, जिसके नतीजे में वहाँ पे मूवमेंट होगी। देखिए यहाँ पे अब ये वाला मसल कॉन्ट्रैक्ट किया तो इसके नीचे यहाँ पे जो टेंडन था उसने इस वाली बोन को ऊपर खींचना है। यहाँ पे मूवमेंट के अंदर शो हो रहा है कि अगर ये वाला कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो इसने इधर से बोन को खींचा, ये आगे वाला कॉन्ट्रैक्ट करेगा इसने इधर से बोन को खींचा। तो इस तरीके से जैसे हमारा अगर बाजू है तो बाजू के अपर साइड पे भी लोअर साइड पे दोनों हमारी मसल्स प्रेजेंट होते हैं। अब इन दोनों मसल्स की आर्टिकुलेटेड मूवमेंट की वजह से जो है ये कभी एक मूव कर रहा है फिर दूसरा कर रहा है, तो इसकी मूवमेंट की वजह से हमारा जो सा बाजू है वो मूव कर सकता है। कि अगर हमने बाजू अप अपवर्ड साइड पे ऊपर को मूव करवाना है तो मेरा सामने वाला मसल जो है वो कॉन्ट्रैक्ट कर जाएगा और उसने इस मसल हमारे आगे वाली बोन को उसने ऊपर को खींच लिया। जब पीछे वाला करेगा तो इसने इस वाली बोन को ऊपर को खींच लिया। तो इस तरीके से यहाँ पे जो है सारी मसल की मूवमेंट होती है, बॉडी की मूवमेंट्स होती हैं। इसके बाद हम बात करते हैं लिगामेंट्स की। लिगामेंट्स भी स्ट्रॉन्ग होते हैं पर ये फ्लेक्सिबल बैंड्स हैं और ये क्या करते हैं, ये एक बोन को दूसरी बोन से ज्वाइन कर रहे हैं।
अब इसके अलावा ये सिर्फ इनका काम क्या होता है कि ये ताकि बोन्स जो हैं वो जॉइंट से डिसलोकेट ना कर जाएं, क्योंकि जॉइंट के अंदर मूवमेंट होती है। बाज़ औक़ात होता है कि जब मूवमेंट बहुत ज़्यादा हो जाती है, आपने सुना होगा कि उसका कंधा निकल गया, उसका जो है ना आगे अंगूठा निकल गया, ये निकलने वाली जो सी चीज़ है, या हम कहते हैं उसका जो है ना आ, उसका रिस्ट जो है वो आगे से निकल गई है, ये जो हम निकलने वाली चीज़ कहते हैं ये यही है कि जो सी बोन्स जॉइंट के साथ अटैच हैं, जैसे कि यहाँ पे ये जॉइंट अटैच है तो यहाँ से ये वाला जॉइंट निकल के तो ये डिसलोकेट कर जाता है, ये जॉइंट निकल के तो इधर को लोकेट कर जाता है। जब बहुत ज़्यादा एक लिमिट से ज़्यादा मूवमेंट कहीं पे भी हो जाती है तो उसकी वजह से क्या होता है कि वो हमारा जो जॉइंट है वो या बोन है वो डिसलोकेट कर जाती है, कि अपनी जगह से निकल के वो बाहर आ जाती है। तो फिर हम जो है ना वो आगे ऑर्थोपेडिक्स इसको इसका वो ट्रीटमेंट करते हैं। इसके बाद यहाँ पे देखें, ये आपको उन्होंने कंप्लीट डायग्राम में दिखाया हुआ है कि ये मसल्स हैं, ये रेड कलर में जो नज़र आ रहे हैं ये सात बोन है, और ये देखिए वाइट कलर में ये इस मसल ये टेंडन है, और इसने क्या किया है, इस मसल को इस बोन के साथ अटैच किया हुआ है। जब ये मसल कॉन्ट्रैक्ट करेगा, हमारे बॉडी के अंदर जितनी भी मूवमेंट हो रही है, जहाँ पे भी, भी मसल का लफ्ज़ आएगा मतलब वहाँ पे कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन वहाँ पे मूवमेंट हो रही है। तो जब ये मसल जो है कॉन्ट्रैक्ट करेगा, इसका साइज़ कम हो जाएगा, साइज़ कम होने की वजह से ये टेंडन भी ऊपर को आएगा, और इस टेंडन ने क्या करेगा कि ये पुलिंग फोर्स लगा के नीचे वाली बोन को भी ऊपर ले आएगा। जब ये मसल रिलैक्स करे, जब ये वाला पीछे वाला मसल कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो उस ये वाली बोन को ले आएगा ऊपर को। ये जो है ना इस तरीके से ये मूवमेंट होगी। और इसके बाद ये देखें, हमारे जितने भी जॉइंट्स हैं उसके अंदर हमने कहा था कि लिगामेंट्स क्या करते हैं, एक बोन को दूसरी बोन से मिला रहे हैं। जैसे कि ये आपके हैंड के अंदर यहाँ पे आपकी फिंगर के अंदर जो से जॉइंट्स हैं उनके अंदर लिगामेंट्स प्रेजेंट है, ताकि ये वाली बोन और ये वाली बोन जो सी है ये एक दूसरे के साथ अपनी ओरिजिनल प्लेस के अंदर रहें। यहाँ पे जो सी है ये डिसलोकेशन ना हो जाए, ये एक अलग से एक एक्स्ट्रा सपोर्ट प्रोवाइड कर रहे हैं हमारे बोन्स को, हमारे जॉइंट्स को, ताकि यहाँ पे डिसलोकेशन जो सी है वो ना हो सके। तो ये याद रखना ज़रूरी है कि जो हमारे मसल्स हैं वो सिर्फ और सिर्फ पुल की फोर्स या कॉन्ट्रैक्ट की फोर्स लगाते हैं, पुश नहीं करते। अगर मैं कहता हूँ कि मैंने बाजू ऊपर करके नीचे कर रहा हूँ तो ये आगे वाले मसल्स जो है पुश करके बाजू को नीचे नहीं ला रहे, बल्कि ये पीछे वाले जो है मसल्स होंगे मेरे बाजू के बैक साइड वाले, वो कॉन्ट्रैक्ट करके पिछली साइड को ऊपर को ले जाएंगे, जिसकी वजह से मेरे बाजू ऊपर और नीचे मूव करता है। तो आज के लेक्चर के अंदर इतना ही, बाकी इंशाल्लाह हम नेक्स्ट लेक्चर्स के अंदर डिस्कस करेंगे।